नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो अब नजरे डालते हैं नाकपूर के विबित हल्चल पर विभागी आयुक्त कारियाले में उपायुक्त मनोरंजन चंद्रभान पराते ने पुर्वप्रधान मंतरी इंदिरा गांधी तथा लोह पूरुष सरदार वल्लब भाई पटेल को पुष्पांजली अर्पीत कर उन्हें अभिवादन किया लोह पूरुष सरदार वल्लब भाई पटेल की जैनती पुरे देश में राश्टी एक्ता दिवस के रुप में मनाई जाती है इस अउसर पर उपायक्त परातेने अधिकारियों मकर्मचारियों को राश्टी एक्ता की शपत दिलाई इस अउसर पर तहसिलदार अर्विन सेलो कर पवन हंडे जहित अन्य अधिकारी गणु पस्तित थे लोहा पुरुष एवं पुर्व उपाप्रधान मंत्री सरदार वल्लब भाई पटेल की जैनती एवं पुर्व प्रधान मंत्री इंदिर गांधी को उनकी पुन्य तिती पर नाकपुर जिलाधी कारियाले में कलेक्टर विमलार ने मालयारपन कर उनका अभिवादन किया इस अउसर पर कलेक्टर कारियाले में भी राष्ट्री एकता दिवस मनाया गया तथा अधिकारियों व कर्मचारियों को राष्ट्री एकत्मता की शपत दिलाई गई पुर्व प्रधान मंत्री इंद्र गांधी की पुन्यतिती को राष्टे संकल दिवस के रुप में मनाया गया इस अउसर पर उपसमाहर्था विजय बांकर, उपसमाहर्था सुजाता गांधे, अपर उपसमाहर्था शेरिश पांडे सहित, अधिकारी एवं कर्माचारी गांधी बस्तित थे महावितरन के नागपूर परिमंडल कार्याले में पुर्वप्रधानमंत्री इंद्र गांधी की पुन्यति थी तथा सरदार वल्लब भाई पटेल जयरिती के अउसर पर राष्ट्रिय कात्मता दिवस मनाया गया नागपूर प्रमंडल के मुख्य अभियंता दिलिप दोड के ने अधिकारियों व कर्माचारियों को राष्ट्रिय कात्मता की शपत दिलाई इस अउसर पर नागपूर शहर संभाग के अधिक्षय का भियंता अमित परांच पे सयुक्त मुख्य अध्योग एक समन्द अधिक सचिन लहाने सहित अधिकारी और कर्माचारिकन उपस्तित थे पुर्व विदाहक भोला बगेल, पुर्व पारशद मंगला बेन पटेल, तुकराम डेकाटे, मुकुन मुले, शेखर सत्तार, अर्विन जायस्वाल, केशव मौनदेकर, राजेश वासनिक मौजुद थे इसी प्रकार मनपा मुख्याले में, डॉक्टर पंजाब राव देशपक सुरूती स्थाई समिती सभागार में, दोनों की तस्विर पर माल्यार पंड कर अभिवादन किया गया इस अउसर पर उपायुक्त रविंद्र भेलावे, सहायक स्वास्त अधिकारी डॉक्टर विजय जोशी, जनसंपर्क अधिकारी मनेश सोनी, सहायक जनसंपर्क अधिकारी प्रदिप खर्डेन विस, अगनी शमन विभाग के राजेंद्र प्रजापती, राजु बरवे, रा इस अउसर पर निर्मला बोर कर इरिशाद अली आधि उपस्दित थे नाकपुर महानगर पालिका की और से नहरुनगर जोन अंतरगत, बिडिपेट वधनतोली जोन अंतरगत, जाट तरोडी में स्वास्त जांच शीविर आयोजित किया गया दुनों शीविरु का उधगाटन महाप और दयाशंकर तीवारी के हातों हुआ नहरुनगर जोन अंतरगत, बिडिपेट सोनजारी शितला माता मंदिर परिसर के स्वास्त शीविर के उधगाटन आउसर पर विधायक मोहनमते, नगर सेविका रिता मुले, पत्रकार प्रविन विगरे, अजय भुगेवार, पुर्वा नगर सेवक अशोक मुले आदी उप शिविर में कोबिट प्रतिबंधात्मक टीका करण, रक्तदाप, मधुमेह, रक्तजांच की गई, जिने उपचार की अवेशक्ता है, ऐसे मरीजों को निश्रुक अवशधी वितरित की गई, शिविर में डॉक्टर राहूल अगरवाल आरोग्य अधिकारी बीडिपेट स्वास्त सिवा प्रदान की, बीडिपेट स्वास्त शिविर के आयोजन के लिए कालेंदीनी डूमने, मोनाले सोनावने, स्वाती टेकाडे, राजेश वनकर, पवन आसोलकर, इश्वरगीद, शेलेश घूंगे, आदी ने सहयोग किया। खरेने देश की एकता, अखंडता और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए खुद को समर्पित करने, और इस सदेश को अपने साथी देशवासियों के बिच फैलानी की अपिल की। आयोजित किया गया। अधिक्षता करते हुए शायर भूला सरवर ने एक सफल आयोजन निरुपित करते हुए गजल का शेर जूट को जूट बताने में बुरा ही क्या है, आईना उनको दिखाने में बुरा ही क्या है प्रस्तूत किया। डॉक्टर शशी वर्धन शर्मा शैलेश ने करूना पीर उगा करते हैं के बाद नरेंद्र परिहार ने हत्या और आत्मा हत्या कविता प्रस्तूत की। पारसनात शर्मा के व्यंग के बाद विजे कुमार श्रीवास्तूत की कविता थी, फूल से महक चली कहे विदा विदा, मुस्कान कहे खुशी को चली अलविदा। दूसरा भगवान हो गया। कुमार द्विवेदी ने संचालन किया और दद्दा दादी की अनुभो को काव्य में समेटा। कवितेजस्वी सिंग तेज का स्वर था। ये देश बने खुशाल, चलो मंगल दिब जलाए। आज समय कि यही मांग है, हम संकल पुठाए। इतरन का कार्यक्रम किया गया। जिसमें 308 लोगों ने लाब लिया। इस कार्यक्रम में प्रमुकता से वर्धबान स्थानक वासी, जैंच रावक संग के अध्यक्ष, हस्ती मलकटारिया, ओसवाल पंचायती के अध्यक्ष सुभाश को टेचा, दवाखाने के अध्यक्ष द अनिल कोठारी परिवार की और से था। तिनेश वेताला ने अपने वक्तव्य में कहां कि जिन मरीजों को मोतिया बिंद की ऑपरेशन करवाना हो, उनकी ऑपरेशन निशुल्क किया जाएंगे। आगे भी इस प्रकार के शिविर लगा कर मानव सेवा हमारी भावना है। कार्यक्रम को सफल बनाने में दवा खाने के सभी ट्रस्टी एवं सदस्यों ने अथक प्रयास किये। कार्यक्रम का संचालन एवं आभार सचिव संजे को ठारी ने किया। अजनी थाने के पास पेट्रल पम के समक्ष आंदोलन किया गया। अजनी सक्करदरा, हुडकेश्वर और बेलतरोडी थाने में भगवान के नाम और फोटो वाले पटाके तथा बिना परमीशन वाली पटाका दुकानों के खिलाफ नीवेदन दिया गया। इस अउसर पर नाकपुरुशर प्रमुक रजद भाहुरडे, अर्श खान, भागेश्री सैजारे, कमले सौधागर, अनिके तिंगले, शुभमबराई, सुननदा निकोसे वा सभी पधादी कारिगणों पस्तित थे। स्टार रेस्लिंग अकादमी की समिक्षा कोचे ने 26-28 अक्टूबर तक 17 में आईजित राजिस सीनियर महिला कुष्टी चैंपिंशिप में कासे पदक जीता। इस उपलक्ष में उनको फूलों का गुल्दस्ता देकर सतकार किया गया। इस पदक की जीत पर खेल एवं यूवा कल्यान मंत्री सुनील केदार ने स्टार कुष्टी अकादमी की प्रशंच सा करते वे उनका सम्मान किया। इस अफसर पर कुष्टी संग के पदादिकारी गनेश कोहले, उपाध्यक्ष महराश्टर राजिक कुष्टी परिशद, हरीहर भावलकर सचीव नगर अखाड़ा, अस्थाई समती दिलिप इटनकर अध्यक्ष निलेश राव सचीव स्टार अकादमी में नाकपुर जिले क पुराने अखाडों और ग्रिको रोमन को कुष्टी मैट उपलब्त करवाई गई, नाकपुर विश्विद्याले में कुष्टी प्रतियोगिता को शामल करने के साथ ही, पहलवानों के लिए पुरानी कुष्टी मानदय योजना को फिर से शुरू करने के संबंद में संस्त रमेश खाडे, सतीश वागवारे और गोवर्धन वर्थी ने उनकी उपलब्धी पर बदाई दी, उन लेखनी हैं कि नाकपुर शेहर को कई दिनों के बाद यह सम्मान मिला है दिपावली के अबसर पर सुर्पंचम व वहभवी जुरुप की ओर से का संगीट में कारक्रम का आयूजन किया गया दिपावली कित योहार के स्वागत में गायकों ने विभन गीतों की प्रस्तुती दी रविवार दुबहर सुर्पंचम ववेभवी गृपद्वारा प्रस्तुत संगीत कारक्रम Magic of Music का कारक्रम प्रस्तुत किया गया कारक्रम की संकल्पना किरन भोसले ने की थी और इसका आयोजन आनल भगत ने किया था V5 स्टूडियो के संचालक नितिन जाड़े इस कारक्रम के मुख्य अथी दी थे दूशी मंजिल में मधुरम हॉल विदर्भिंदी साहित समेलन सीता वड़ी में कारक्रम संपन हुआ डॉक्टर विभा भुसारी जैशी कानिटकर अरुन महरोलिया सुरेंदर शर्मा तुशार रंगारी शैलेश कॉंडलकर सुनील कठाले रंजी चौरसिया बबीता शेलोकर वा आयुश सारवान ने विभन गीतों का प्रदशन किया बबीता शेलोकर ने दिपावली के मौके पर दिपावली मनाय सुहानी गाने से कारक्रम की शुरवात की उसके बाद शैलेश कोंडलवार ने ये रेशमी जुल्फे गाने पर परफॉर्म किया और कारक्रम में रंग भर दिया विभा और आनन्द ने अपने गानों के लिए दर्शिकों की तालियां बटोरी, गाईकों ने अपना दिल मैं तीरा आशिक हूँ, नदिया से दरिया जैसे विभिन गीतों की प्रस्तुदी दे कर कारक्रम को रंग से भर दिया, कारक्रम का समापन धगधग से धड़कना ना त्रित्व और इमानदार प्रयासों से दूद का एक सौवा टांकर रविवार को नाकपुर से दिल्ली भेजने में सफल रहा। नाकपुर मंदल द्वारा दूद का पहला टांकर दिनांग 4 मई को दूद एक्सप्रेस से जोड़ा गया था। आज नाकपुर मंदल ने मदर डेरी द्वारा सौवा डेल दूद टांकर लोट किया गया और यह दूद टांकर रेनी गुंटा निजामुद दूद स्पेशल से चोड़ दिया गया है जिसने आज नाकपुर से रात के एक बचे प्रस्थान किया और उसी दिन शाम को सवा 6 बहुत जाएगा मदर डेरी द्वारा नाकपुर से हजवत निजामुद दिन दिल्ली के लिए 45,000 लीटर दूद का एक टैंकर बुक लोट किया गया है और सौवे दूद टैंकर से 1,8,335 रुपए का भाड़ा अरजित किया है नाकपुर मंदल को अब तक रेल टैंकरों से 1 करोड 4,004,004 की आय अरजित हुई है मदर डेरी ने भवेशे में भी इसायातायात को जारी रखने का अश्वासन दिया आश्चतोर श्रिवास्तव के नेतरत्व में यह पहल सफलता पूर्वक की गई जिला अध्यो केंदर नाकपुर के नए जिनरल मानेजर एस-एस मुदमवार का केसिया विदर्प के पतादीकारी द्वारा स्वागत किया गया कोसिया के अध्यक्ष सीए जुलपेश शाह के नेतद्व में मुदमवार का स्वागत करते हुए उन्हें कोसिया की विवद गतीवीदियों के बारे में अवगत करवाया गया चर्चा के दुरान नागपर उद्योजिकों की विवने समस्या खास कर MSME शेत्र को जो भी कठनाईयों का सामना करना पड़ रहा है उसके बारे में जानकारी दी गई विशेश्टह इंडस्ट्री के नक्षे को सैंक्षन एन एम आडिये से कराने में जो दिक्कते आ रही है उससे अवगत करवाया गया इस समस्या का कुछ हल निकालने क्या पील भी की गई कोईले की कमी से विदर्ब के उद्योगों को कठनाईया आ रही है उसके बारे में भी विस्तर चर्चा की गई मदिंबार ने कोसिया की कधिवीदियों की सराहना करते हुए कहा कि कोसिया विदर्ब MSME की बुलंद आवाज बनकर उभरी है इस अफसर पर सचीव प्रणब अंबा सेलकर उपाध्या शुदर्शन शेंडे सहच पटेल विपिन भारगवादी उपस्ति थे मदाताओं ने जिले में एवं राजमे सत्ता बनाने का मौका भले ही दिया फिर बीस सत्ता बनाय रखने के लिए अपने करतव्यों का पालन और जनता से संपर्ग बनाय रखना होगा सुनील केदार ने हिंगना में जिला परिशद पंचाय समिती, कृषी उतपादन बाजार समिती नाकपुर और क्रिशी उत्पादन बाजार समिती हिंगना के नवनिर्वाचत सदस्यों के सतकार समहारों में उक्त विचार व्यक्त किये केदार ने कहा कि महागडबंदन के घटक दलों के नेता पदादिकारी और कारिकरताओं ने अगरे मानदारी से आघाडी धर्म का पालन किया तो 2024 में केंदर में महाविकास आघाडी की सरकार स्थापना हो कर रहेगी रांकपा कामगार प्रकोष्ट के प्रदेश उपाध्यक्ष, योगेंद्र ठाकुर, पूर्वसभापती, निर्बला भलावी, रेखा कलसकर, पूर्ववाडी नगर परिश्वद, महापौर्प्रेम जाडे, यूत रांकपा तालुका ध्यक्ष, रोशन खाडे, मुकेश द महिला राकपा, तालुका ध्यक्ष, सुरेखा, फुलकर, मम्ता बारंगे, सुरेंद्र मोरे, पुरशोतम डाकरे, प्रदीप, कोडगुले, आदी उपस्तित थे कई वर्षों से स्टी कर्मचारियों पर नियमत बेतन अदान करने तथा महामंदल का श्वासन में विलिनी करन करने हेतू महराश में स्टी कर्मचारियों के आंदोलन को भाजपा द्वारा समर्थन दिया गया, इसी संदर में भाजपा महानगर अध्यक्ष, विधायक पांच बजे आंदोलन किया, इस आंदोलन के दुरान करीब चार घंटों तक एक भी स्टी बस रवाना नहीं हो सकी, इस आंदोलन की पूर्वचेतावनी दिये जाने से रविवार को पुलिस का तगड़ा बंदोवस्था, बावजूद इसके भाजपा कामगारा घाडी के म महानगर अध्यक्ष, पूर्वपार्शित भासकर पराते महामंतरी खेमराज दमाहे, यूवा मोर्चा प्रदेश सचीव राहूल खंगार, महानगर यूवा मोर्चा महामंतरी दिपानशूर लिंगयात, सचिन करारे अमोल तिड़के, भाजियूमों प्रदेश सदसे रिते रहाटे तथा मध्यनाकपुर भाजपा महामंतरी विनायक देहनकर के नेतरत्व में स्टी बसेस का सुबह पांच बजे चका जाम किया गया, सभी भाजपा कारेकरता स्टी कर्मचारियों के साथ लगबग चार घंटे नारे बाजी करते रहे, पूर्वपार्शित भासकर प धारे श्री स्वामी नाराएन गुरुकुल के संत परम पूजय मुक्त बलब स्वामी व अनिरुददा स्वामी से समाज से भी भाजपा पूर्वननाकपुर मीडिया प्रमुख ने भेट कर आश्रवात लिया, स्वामी जी के साथ तकरीबन आदे घंटे तक आध्यात्मिक चर्चा हूी अश्वन करिया के प्रयासे यहां मुलाकात हुई प्रथम भगवान, स्वामी नाराएन का भी शेक, महापूजा, भोगवारती की गई स्वामी जी ने भगवान स्वामी नाराएन के जीवन पर प्रकाश डाला उन्होंने बताया कि भगवान सभी भक्तों के दुख हरने के लिए स्वयम इस धरातल पर अफ्तरित हुए अगरिवाल के साथ अश्विन कारिया, जितेंद्र कारिया, नवीन ठककर, डॉक्टर विनित कारिया, सुनील आदमने, बंडु आदमने, सचिन कारिया, आदी उपस्त थे अंत में स्वामी जी ने सभी को प्रसाद वा आशिरवाद प्रदान किया राजिभर के शिक्षिकों ने रविवार को दोपेर दो बजे से पांच बजे तक पुरानी पेंशन योजना को लागू करने की मांग को लेकर आंदोलन किया शिक्षिकों ने चेतावनी दी कि यदि पुरानी पेंशन योजना को पुनह लागू नहीं किया गया तो तिवर आंदोलन होगा एक नवेंबर 2005 से पहले बिना सबसिडी वाले आंशिक रूप से सबसिडी प्राप स्कूल में नियुक्त शिक्षक और नॉन टीचिंग कर्मिचारी लिए दिनांग 31 अक्टूबर 2005 और 29 नवेंबर को 10 हजार को जारी किये गए सरकारी आदेशा नुफसार 1982 की पुरानी पेंश योजना के लाप से वंचित हैं इस अन्याई के खिलाप लगातार आंदोलन हो रहे हैं और शिक्षक अपनी आवाज उठा रहे हैं लेकिन सरकार ने पीर शिक्षकों की समस्याओं से अवगत होने के बावजूद कोई उचित फैसला नहीं लिया है इसलिए शिक्षकों में तिब्र आकरोश पैदा हो गया है शिक्षक नेताओं ने कहा कि इस दोरान विधायकों के सरकारी पेंशन पूर्ववत जारी रही और समय समय पर बढ़ती भी रही लेकिन शिक्षकों और नॉन टीचिंग कर्मचारियों के पेंशन रोकी गई यह रवया अत्यंत अनूचित एवं भेदभाव पूर्ण है इस दोहरी नीती के चलते राज़मे शिक्षकों में तिब्र आकरोश है नाक पोशहर जला कॉंग्रिस कमिटी के अंतरगरत नाक पोशहर कॉंग्रेज कृष्षन कम्मेनिटी सेल के प्रतिनिधी मंडल ने खेल मंत्री सुनील के दार को इसाइज समाच को चनावी राज़िती में प्रत्यक्ष प्रतर्ने के लिए मदद करनी चाहिए प्रतिनिधी मंडल की सारी बाते खेल मंत्वी सुनीर के दार ने काफी ध्यान से सुनी तथा शीष्ट मंडल को आश्वस्त किया कि इस बार वो ध्यान देंगे कि सारे समाजों के साथ न्याय हो और सभी योग्य उमिद्वारों को पार्टी की उमि प्रतिनिधी मंडल में शामल सभी मानिवरों ने करूना प्रोटिकॉल के नियमों का पालन किया आज 18 प्लस और 45 प्लस आयूबर के सभी नागरिकों का कोविट शील का टीका करन नाकपुर महनगरपालिका के साथ साथ सरकार केंद्रों पर होगा टीका करन का समय शाम पांच बजे तक होगा टीका करन के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पधतियों से पंजी करन किया जा सकता है इसी तरह ड्राइविन वाक्सिनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिकायू के सभी नागरिकों को कोविट शील के जरीए ठीका करन किया जाएगा यह जानकारी चिकितसा स्वासदीकारी डॉक्टर संजेच चिलकर ने दी इसी तरह 18 वर्ष और 45 वर्ष के नागरिकों के लिए कोवैक्सिन का पहला और दूसरा दोज मेडिकल कॉलेज जॉक्टर बाबसाइब आमबेटकल अस्पिताल कामठी रोड वस्वर्गिय प्रभाकत दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पिताल इमाम वाड़ा इंदरा गांधी अस्पिताल गांधी नगर मनपा स्त्री अस्पिताल में अस्पिताल की अस्पिताल गांधी अस्पिताल बाबसे नगर मनपा मूलेश्ल एम लग 17 बाने स्तुर दकर नियो फ्रेंटक।